हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि कल यानी कि 21 मार्च को हरियाणा हाई कोर्ट में HSSC group C, group D, tgt भर्तियों को लेकर जो 5 नंबर का केस है उसको लेकर सुनवाई हुई। अच्छी खासी वहां पे बहस हुई और दोनों ही बातें वहां पे पॉसिबिलिटी के तौर पे निकल के आई। एक समय पे ऐसा लग रहा था कि 5 नंबर के खिलाफ पूरी तरह से कोर्ट हो चुका है और एचएससी केस को हार रही है, लेकिन अंतिम समय में हुआ क्या कि जो एजी साहब हैं उन्होंने अगली तारीख का हवाला देते हुए थोड़ा सा इस चीज को पेंडिंग करने की कोशिश की। लेकिन फिलहाल जब हमने कल शाम तक भी कोर्ट की वेबसाइट पे चेक किया दोस्तों, उसमें अगली डेट 23 अप्रैल ही दिखाई हुई थी। लेकिन आज की जो अपडेट है वो ये है कि जो फैसला है वो सुरक्षित कर लिया गया है और कभी भी जजमेंट आ सकता है और 5 नंबर हट भी सकते हैं और 5 नंबर कंटिन्यू भी रह सकते हैं। तो आप अगर जानना चाहते हैं वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज अपडेट को पाने के लिए हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो सबसे पहले तो मैं आपसे इंफॉर्मेशन आपको देना चाहूंगा, अगर आप हरियाणा पुलिस कांस्टेबल सीईटी 2024 के एस्पिरेंट है, तैयारी करना चाह रहे हैं, तो हम आपके लिए यूट्यूब पे क्लास शुरू कर रहे हैं, जिसमें डेली रात को 9 बजे एक दिन हम मैथ की क्लास लेके आएंगे, एक दिन हम रीजनिंग की क्लास लेके आएंगे, एक दिन हम जीके की क्लास लेके आएंगे। तो अगर आप तैयारी करना चाहते हैं, बेहतरीन कंटेंट पढ़ना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो। और हाँ, कमेंट करके जरूर बताइएगा कि 5 नंबर मिलने चाहिए कि नहीं मिलने चाहिए। आपको क्या लगता है, आपको क्या मतलब आपका इसके पीछे लॉजिक है, जरा कमेंट करके जरूर बताइएगा कि 5 नंबर देना सही है या गलत है। सही है तो क्यों सही है और गलत है तो क्यों गलत है, जरा कमेंट करके जरूर बताइएगा, है ना। तो आइए बात करते हैं। तो आज की ताजा अपडेट है, यहां पे आप देखोगे हरियाणा की सरकारी नौकरियों में सामाजिक आर्थिक मानदंड के 5 अंकों का मामला, हाई कोर्ट ने फैसला सुरक्षित किया। जबकि दोस्तों वेबसाइट पर हम चेक करते हैं हरियाणा हाई कोर्ट की, तो वहां पे 23 अप्रैल अभी भी उसमें रिजर्व नहीं रखा, उसमें अभी भी 23 अप्रैल दिखाया हुआ है। तो कहीं ना कहीं साइट में कहीं ना कोई फॉल्ट है, कोई दिक्कत है, नहीं तो ऐसा नहीं हो सकता है ना दोस्तों। तो यहां पे आप देखोगे सरकार की दलील, अंक देने का फैसला सही। तो वही मैं आपको कल भी यार लाइव सेशन में बता रहा था कि 5 नंबर हटेंगे तो भी सरकार को नुकसान होगा और 5 नंबर अगर कंटिन्यू रहेंगे तो भी सरकार को नुकसान होगा। ठीक है दोस्तों, हाई कोर्ट ने पहले भी इसे सही ठहराया हुआ। तो पिछली भर्तियों में आप जानते हो कि हरियाणा पुलिस की 2 भर्तियां जा चुकी हैं, ठीक है, ग्रुप सी ग्रुप डी की पहले भी भर्तियां हुई है क्लर्क वगैरह की, तो उसमें भी 20-20 नंबर बढ़ते थे। तो इस बार तो 5 नंबर का केस है, तो पहले तो कोर्ट ने किसी प्रकार की कोई आपत्ति नहीं जताई, तो वही बात यहां पे की गई है।
अब विपक्ष इसमें क्या कहता है जी, विपक्ष की दलील यह है कि अंक देने से समानता के संविधान के अनुच्छेद का उल्लंघन होता है। और ये कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत सही भी है कि भैया एक बच्चा है, जैसे मान लीजिए एक बच्चा नब्बे सौ नंबर का पेपर है, एक बच्चा लेके आ रहा है पिचानवे या नब्बे लेके आ रहा है, ठीक है, दूसरा भी नब्बे लेके आ रहा है। अब इसको पांच नंबर नहीं मिलते तो ये तो नब्बे पे रह जाएगा, लेकिन अगर इसको पांच नंबर मिल रहे हैं एक्स्ट्रा तो ये तो पिचानवे लेके चला जाएगा, यानी नब्बे। रिटर्न एग्जाम में दोनों के बराबर स्कोर है, लेकिन फिर भी जिसको पांच नंबर मिल रहे हैं वो आगे निकल जाएगा। या हम इस चीज को ऐसे भी देख सकते हैं कि सौ नंबर का पेपर है, एक बच्चा जिसके मान लीजिए भैया बयासी नंबर है और दूसरा नंबर दूसरा बच्चा जिसके मान लीजिए अस्सी नंबर है। अब रिटर्न एग्जाम के आधार पर देखा जाए तो ये बच्चा थोड़ा सा क्या है, कंपटीशन में पीछे है, लेकिन इसको पांच नंबर अगर मिल रहे हैं तो भैया ये तो सीधा सीधा पिचासी नंबर पे आ गया, ये बेचारा बयासी पे रह गया। तो वही चीज इसमें कहा गया है कि भैया ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा दिक्कत है इसमें। आप देखोगे ग्रुप सी, डी और tgt की भर्तियों पर इस फैसला निर्भर करेगा। तो ये सारी चीजें कल की बातें यहाँ पे कही गई हैं। ये एडवोकेट जनरल एजी साहब ने अंक नहीं दिए जाने, मतलब ये कहा गया कि दैनिक सवेरा को उसने बताया कि आर्थिक मानदंड के पांच अंकों से कौन कौन सी भर्तियां जुड़ी हुई हैं, ग्रुप सी, ग्रुप डी और tgt पदों की भर्तियों से संबंधित है। उन्होंने कहा कि ग्रुप सी और डी की के जो पद निकाले हुए हैं और tgt के पद निकाले हुए हैं उन्हें चुनौती दी हुई है, ठीक है। दैनिक सवेरा ने पूछा कि भैया क्या पुलिस भर्ती में दिए गए पांच अंकों का यह मामला पुलिस पर भर्ती पर भी डालेगा? तो इन्होंने कहा कि पुलिस भर्ती को लेकर तो अभी कोई चुनौती है नहीं, लेकिन आगे आ जाएगी, ठीक है। तो जिन्हें चुनौती दी गई है उन्हीं भर्तियों पर इनका फर्क पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपको कहा गया कि जबकि बीस अंक पहले बीस बीस अंक मिलते थे, वही चीजें यहाँ पे बताई हुई है, ठीक है, कि पहले बीस अंक मिलते थे अब पांच नंबर मिल रहे तो पांच अंकों को चुनौती दी गई है, तो वही चीजें यहाँ पे कही गई है। मेन जो अपडेट है वो ये है कि फैसला आपका सुरक्षित रख लिया गया है और कभी भी आपका जजमेंट आ जाएगा। अब पांच नंबर हटेंगे कि नहीं हटेंगे ये अभी कहना मुश्किल है, क्योंकि वो तो कोर्ट ही बताएगा कि फैसले में उन्होंने क्या बताया है और क्या जजमेंट निकल के आएगा, पांच नंबर मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे। और अगर मैं पर्सनली तौर पे ओपिनियन देना चाहूं तो सरकार जो है बैकफुट पे इस समय तो जाना नहीं चाहेगी, पांच नंबर मेरे ख्याल से कंटिन्यू ही रहेंगे। लेकिन जो युवाओं की दलील थी, जो बहुत सारे बच्चे जो मैंने एग्जाम्पल देके बताया उसको देखते हुए तो पांच नंबर हटने भी चाहिए, ठीक है, या तो पूरी तरह से खत्म कर दो, ठीक है, कि भैया पहले बीस बीस नंबर, वो भी एक गलत था, बहुत ज्यादा गलत था, ठीक है, या तो पूरी तरह से खत्म कर दो, जैसे सीपीओ, सीजीएल, सीजीएल कहीं पांच नंबर एक्स्ट्रा नहीं होते हैं, जिसके पास एनसीसी उसको एक्स्ट्रा नंबर मिलते हैं, बाकी कोई एक्स्ट्रा नंबर नहीं होता है। तो या तो बिल्कुल खत्म कर दो, या फिर देना है तो पूरी तरह से वेरिफिकेशन करके अच्छे तरीके से जिसको जेन्युइन जरूरत है उसको ही एक्स्ट्रा नंबर मिलने चाहिए। आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताइएगा, और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और हाँ अगर आप तैयारी करना चाह रहे हो हमारे साथ जुड़ के तो मैथ और रीजनिंग के लिए बेहतरीन कंटेंट में लेके आने वाला हूं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।